नमस्कार साथियों, आज हम लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश करंट अफेयर्स के बारे में। लास्ट एक साल में जो भी आपकी महत्वपूर्ण घटनाएँ घटी है उनके बारे में हम लोग बात करेंगे। और आज की ये क्लास आप देखेंगे कि जो उत्तर प्रदेश के किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहा होगा उसके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाली है, खासकर उत्तर प्रदेश PCS और भी तमाम एग्जाम होते रहते हैं आपके। और अगर आपके पास टाइम है और अदर राज्य के हैं आप लोग, तब भी आप लोग इसे देख सकते हैं। पहले उत्तर प्रदेश को देख लीजिए आप लोग। और उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है और आप देखेंगे राजनीति की दृष्टि से भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि आप देखते हैं 403 सीटें हैं यहाँ विधानसभा में, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें हैं। और आप सभी जानते हैं इसीलिए सभी राजनीतिक दलों की निगाहें उत्तर प्रदेश पर ही आती हैं। और आप लोगों ने ये सुना भी होगा कि जो दिल्ली की गद्दी है ना, इसका रास्ता लखनऊ से होकर जाता है। और वैसे भी जो सामाजिक धार्मिक मुद्दे हैं, जैसे राम जन्मभूमि को लेकर, फिर चाहे आप लोग कृष्ण जन्मभूमि को लेकर, ज्ञानवापी मस्जिद को लेकर, ताजमहल को लेकर, ये सभी आपके उत्तर प्रदेश में ही आपको देखने को मिलेगी। तो इसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं क्या-क्या घटनाएँ घटी हैं, क्या क्या-क्या घटनाएँ घटी हैं। तो सबसे पहले हम लोग वाराणसी में स्किल इंडिया अंतर्राष्ट्रीय केंद्र के बारे में बात करते हैं। 12 मई 2022 को एनएसडीसी इंटरनेशनल तथा हिंदुस्तान पोर्ट्स प्राइवेट लिमिटेड, लिमिटेड के मध्य वाराणसी में इंडिया स्किल इंडिया अंतर्राष्ट्रीय केंद्र, केंद्र की स्थापना हेतु समझौता ज्ञापन का आदान प्रदान किया गया है। क्या किया गया है? आदान प्रदान किया गया है। और यह केंद्र अंतर्राष्ट्रीय कौशल की मांग के अनुसार यूएई, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और अन्य खाड़ी देशों में रोजगार हेतु भारतीय युवाओं को प्रशिक्षण प्रदान करेगा। और याद रहे, एनएसडीसी इंटरनेशनल लिमिटेड राष्ट्रीय कौशल विकास निगम की एक सहायक कंपनी है जो भारत को विश्व की कौशल राजधानी बनाने हेतु स्किल इंडिया मिशन चला रही है। और आप देखेंगे कि 16 अप्रैल 2022 को भुवनेश्वर उड़ीसा में भारत के पहले स्किल इंडिया अंतर्राष्ट्रीय केंद्र की स्थापना हुई। कहाँ? उड़ीसा में। फिर आप देखेंगे कि ई पेंशन पोर्टल, क्या ई पेंशन पोर्टल 1 मई 2022 को अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस, 1 मई को आप सभी को मालूम है कि अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस के रूप में मनाया जाता है। और आप देखेंगे इस अवसर पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सेवानिवृत्त सरकारी कर्मचारियों को पेंशन का पारदर्शी एवं परेशानी मुक्त वितरण सुनिश्चित करने के लिए ई पो-, ई पेंशन पोर्टल की शुरुआत की हुई है। और यह पोर्टल पेंशन प्राप्त करने की प्रक्रिया को सरल बनाने की वित्त विभाग के अंतर्गत विकसित किया गया है। और इस राज्य के लगभग आप देखें 11.5 लाख पेंशन भोगियों को लाभ होगा इससे।
फिर आप देखेंगे बुंदेलखंड एक्सप्रेस, ये भी काफी चर्चा में रहा है। 30 अप्रैल 2022 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा की गई घोषणा के अनुसार बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का उद्घाटन जून 2022 में किया जाएगा और इस एक्सप्रेस की वे की कुल लंबाई दो सौ छियानवे दशमलव जीरो सत्तर किलोमीटर है। इसकी लंबाई भी याद रखिएगा। इसको अन-, इसकी अनुबंधित लागत आप देखेंगे सात हजार सात सौ छियासठ दशमलव अस्सी करोड़ रुपए है और इसका प्रारंभ भरतकूप चित्रकूट के निकट से समाप्त हो-, मतलब शुरू होता है और समाप्ति इसकी ग्राम कुदरेल इटावा के निकट जाकर खत्म हो जाती है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। इसमें शामिल जिले देखें तो चित्रकूट हो गया, बांदा हो गया, हमीरपुर हो गया, महोबा हो गया, जालौन हो गया, औरैया हो गया, इटावा हो गया। और एक्सप्रेसवे सर संरेखण पर पड़ने वाली मुख्य नदियों में अगर शामिल बागेन, केन, श्यामा, चंदावल, बिरमा, यमुना, बेतवा और सेंगर हो गई। इस नदियों को भी याद रखिएगा। क्या नदियों को भी याद रखिएगा, इनसे भी क्वेश्चंस पूछ ले। इसके निर्माण से बुंदेलखंड क्षेत्र आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे, यमुना एक्सप्रेसवे के माध्यम से त्वरित एवं सुगम यातायात की कॉरिडोर से जुड़ जाएगा। फिर आप देखेंगे इंडिया स्मार्ट सिटीज अवार्ड प्रतियोगिता हुई है और 18 से 20 अप्रैल 2022 तक गुजरात में स्मार्ट सिटी स्मार्ट शहरीकरण सम्मेलन का Surat smart city corporation development limited के सहयोग से आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय भारत सरकार द्वारा आयोजन किया गया है और इस सम्मेलन में आई एस ए सी 2020 की स्थापना की गई है। यानी कि कहने का मतलब है कि जो India, India smart cities award की बात हो रही है। उत्तर प्रदेश को सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार मिला है, यूपी को आपके सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार मिला है। और आई एस ए सी 2020 में उत्तर प्रदेश के विषयवार विजेता शहरों में अगर देखें तो अर्थव्यवस्था में आगरा पहले नंबर, आगरा स्थान इसे दूसरा मिला है। और जल के मामले में आप देखें तो वाराणसी को पहला मिला है। कोविड नवाचार पुरस्कार में वाराणसी, कोविड नवाचार पुरस्कार सहारनपुर एक में राउंड चार में एक स्थान है इसका, ठीक है। और आप देखेंगे स्मार्ट सिटी लीडरशिप पुरस्कार वाराणसी दूसरे नंबर पर रहा है। फिर राज्य ऊर्जा जलवायु सूचकांक देख लीजिए। 11 अप्रैल 2022 को नीति आयोग ने राज्य ऊर्जा जलवायु सूचकांक सूचकांक राउंड फर्स्ट का शुभारंभ किया है और संबंधित रिपोर्ट में उत्तर प्रदेश को लक्ष्य प्राप्तकर्ता की श्रेणी में शामिल किया गया है। इस सूचकांक में राज्य ने इकतालीस दशमलव जीरो स्कोर के साथ तेरहवां स्थान हासिल किया है। आपका उत्तर प्रदेश तेरहवें स्थान पर आया है। कितने? तेरहवें स्थान पर आया है। ऑपरेशन कायाकल्प, ऑपरेशन और इसके तहत राज्य में लगभग तीस हजार माध्यमिक विद्यालय स्मार्ट कक्षाओं, खेल मैदानों, उचित शौचालयों, पुस्तकालयों, कंप्यूटर प्रयोगशालाओं, कक्षा कला कक्षों, अन्य आधुनिक सुविधाओं से सुसज्जित किए जाएंगे। और याद रहे, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा ऑपरेशन कायाकल्प की शुरुआत, कायाकल्प की शुरुआत 2019 में की थी। कब? 2019 में।
फिर आप देखेंगे लखनऊ में राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र, ये आपको मालूम होना चाहिए। उत्तर प्रदेश सरकार ने लखनऊ में राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र की स्थापना को मंजूरी दी है। यह देश भर में स्थापित होने वाले कुल छह केंद्रों में से एक होगा और लखनऊ के सरोजनी नगर में इसकी स्थापना की जाएगी। कहाँ? सरोजनी नगर में, ठीक है। और आप देखेंगे दस्तक अभियान, उत्तर प्रदेश सरकार ने जल जनित और वेक्टर जनित बीमारियों के प्रसार को रोकने के लिए दस्तक अभियान शुरू किया है अप्रैल 2022 में। इस अभियान का उद्देश्य प्रदेश के लोगों को encephalitis, malaria, dengue, filaria, chicken chikungunya सहित विभिन्न संचारी रोगों से सुरक्षा प्रदान की जाएगी। क्या सुरक्षा मिलेगी? तो ये भी याद रखिएगा आप लोग। गीतांजलि गीतांजलि श्री की कृति रेत समाधि, गीत, गीतांजलि श्री की उपन्यास रेत समाधि के अंग्रेजी अंग्रेजी अनुवाद टॉम ऑफ सैंड को बुकर पुरस्कार के शीर्षक शीर्षक बुकर पुरस्कार के शीर्ष छह दावेदारों में शामिल किया गया और इन्हें इसके लिए मिला भी है। टॉम ऑफ सैंड हिंदी की पहली रचना है जिसे अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार के शीर्ष छह दावेदारों में शामिल किया गया है। और रेत समाधि का अंग्रेजी अनुवाद डेजी रॉकवेल है, डेजी रॉकवेल ने किया है। और गीतांजलि श्री का जन्म उन्नीस सौ सत्तावन में उत्तर प्रदेश के मैनपुरी में हुआ था, उत्तर प्रदेश के मैनपुरी में। फिर आप देखेंगे अयोध्या एयरपोर्ट, ये सात अप्रैल 2022 में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के मध्य भूमि लीज एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर हुए। और याद रहे अयोध्या एयरपोर्ट अयोध्या एयरपोर्ट प्रदेश में लखनऊ, वाराणसी, कुशीनगर, जेवर के बाद पांचवा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा होगा। इस हवाई अड्डे का आधिकारिक नाम 2021 में मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट रखा गया। और वर्तमान में प्रदेश में नौ हवाई अड्डे संचालित हैं, जबकि दसवां दस हवाई अड्डों के विकास पर काम भी चल रहा है। जीईएम पोर्टल ने खरीदारों में उत्तर प्रदेश टॉप पर है। क्या उत्तर प्रदेश आपका टॉप पर है? उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा उपलब्ध कराए गए आंकड़ों के अनुसार पिछले पांच वर्षों में जीईएम पोर्टल में पोर्टल में से की गई खरीदारों में उत्तर प्रदेश टॉप पर है, गुजरात दूसरे स्थान पर है, मध्य प्रदेश तीसरे स्थान पर है। और 2016 में सरकारी खरीद प्रक्रिया में पारदर्शिता लाने हेतु जीईएम पोर्टल लॉन्च किया गया था। लोक निर्माण सम्मान 2022 उत्तर प्रदेश की, की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने लोक गायिका शारदा सिन्हा को लोक निर्मला सम्मान प्रदान किया है। उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकादमी में शारदा सिन्हा को सम्मान में एक लाख रुपए प्रदान किए गए हैं। और शारदा सिन्हा मैथिली भोजपुरी की लोक गायिका हैं, तो इनके बारे में भी याद रखिए, हो सकता है कि पूछ ले आपसे।
और फिर आप देखेंगे कि तीसरा राष्ट्रीय जल पुरस्कार उत्तर प्रदेश सर्वश्रेष्ठ में रहा है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने विज्ञान भवन नई दिल्ली में तीसरे राष्ट्रीय जल पुरस्कार समारोह में विजेताओं को पुरस्कार दिए हैं। जल संरक्षण की दिशा में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए सर्वश्रेष्ठ राज्य श्रेणी में उत्तर प्रदेश को पहला पुरस्कार मिला है। और इस श्रेणी में राजस्थान, तमिलनाडु क्रमशः दूसरे तीसरे स्थान पर है। उत्तर प्रदेश आपका टॉप पर है। मुजफ्फरपुर को उत्तरी क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ जिले का प्रथम पुरस्कार मिला है। और आप देखेंगे उत्तरी क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ गांव पंचायत का तीसरा पुरस्कार पुरस्कार बलुआ वाराणसी उत्तर प्रदेश को मिला है। इस अवसर पर राष्ट्रपति ने जल शक्ति अभियान कैच द रेन का अभियान 2022 शुभारंभ किया हुआ है, तो ये भी याद रखिएगा आप लोग। सतीश महाना, आप सभी जानते हैं कि यहाँ विधानसभा चुनाव हुए थे और भारतीय जनता पार्टी बहुमत से आई है और उत्तर प्रदेश के योगी आदित्यनाथ को दोबारा मुख्यमंत्री बनाया गया है। सतीश महाना उत्तर प्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष बने हैं। क्या बने हैं? अध्यक्ष बने हैं। और आप देखेंगे कि भाजपा के वरिष्ठ नेता सती महान सतीश महाना को उत्तर प्रदेश की 18वीं विधानसभा का निर्विरोध अध्यक्ष चुना गया है। सदन में निर्वाचन की घोषणा प्रोटेम स्पीकर रामापति शास्त्री ने की है। और हिंदी साहित्य सम्मेलन, ये आप देखेंगे 12 से 13 मार्च 2022 तक उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में दो दिवसीय हिंदी साहित्य सम्मेलन के तिहत्तरवें वार्षिक वार्षिक अधिवेशन अधिवेशन का आयोजन किया गया है। और याद रहे, सम्मेलन के 111 वर्षों के इतिहास में अब तक सात बार प्रयागराज में अधिवेशन किया गया है। यहाँ अंतिम बार उन्नीस सौ चौरानवे में अधिवेशन आयोजित हुआ था, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। उत्तर प्रदेश की आरती उत्तर प्रदेश की आरती राणा और नीरज माधव नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित हुए हैं। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। उत्तर प्रदेश महिला दिवस के अवसर पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने महिला सशक्तिकरण की दिशा में असाधारण कार्य करने वाली प्रदेश की इन दोनों महिलाओं को नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया है। और आप देखेंगे उत्तर प्रदेश की आरती राणा को वर्ष 2020 के लिए तथा नीरजा माधव को 2021 के लिए नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय ध्रुव मेला ये 2022, ये आप देखेंगे उत्तर प्रदेश की आरती राणा को वर्ष 2020 के लिए, नीरजा माधव को वर्ष 2021 के लिए नारी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय ध्रुपद मेला 2022 वाराणसी के तुलसी घाट पर इस मेले के 48वें संस्करण संस्करण का आयोजन किया गया है, ये 26 फरवरी से 2 मार्च तक। और आप देखेंगे कि इस मेले का आयोजन महाराणा बनारस बनारस विधा विद्या न्यास और ध्रुपद समिति के तत्वाधान में किया गया है। और ध्रुपद मेला एक वार्षिक कार्यक्रम है जिसका आयोजन प्रतिवर्ष फरवरी मार्च माह में किया जाता है। और ध्रुपद हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की एक महत्वपूर्ण शैली है। बैजू बावरा मध्यकालीन भारत में एक प्रमुख ध्रुपद संगीतकार थे। हिंदी में आप लोगों ने पढ़ा भी होगा। लखनऊ में देश का पहला ग्रीन बूथ लखनऊ में देश का पहला ग्रीन बूथ, और इसमें क्या कहा जा रहा है? उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव 2022 के चौथे चरण में लखनऊ में के एपी सैन पीजी कॉलेज में ग्रीन बूथ बनाया गया। लोगों को पर्यावरण के प्रति जागरूकता करने के लिए इस बूथ का निर्माण किया गया। इस बूथ की विशेषता शून्य कार्बन उत्सर्जन, क्योंकि इस बूथ हेतु आवश्यक समग्र ऊर्जा की आपूर्ति सौर ऊर्जा से की गई। तो आप कह सकते हैं काफी अच्छी बात है। संजय गांधी पीजीआई में रोबो में रोबोट से ऑपरेशन हुआ है। किससे? रोबोट से। Sanjay Gandhi post graduate institute of medical science Lucknow में पहली बार रोबोट से दो बच्चों दो बच्चों का एक तरह से आप देखेंगे जटिल ऑपरेशन सफल रहा है। और पीजीआई लखनऊ रोबोट के माध्यम से बच्चों का ऑपरेशन करने वाला उत्तर प्रदेश की पहली संस्था है। किसकी? उत्तर प्रदेश की पहली संस्था है। स्वदेशी सर्च इंजन भारत सर्च, ये छत्रपति साहूजी महाराज विश्वविद्यालय कानपुर की क्यू आप देखेंगे इंक्यूबेटेड कंपनी भारत टेक ने अत्याधुनिक स्वदेशी सर्च इंजन भारत सर्च का विकास किया है। गूगल की तरह भारत सर्च नेट एल्गोरिथम से विभिन्न प्लेटफॉर्म पर मौजूद विषय वस्तु को अपने प्लेटफॉर्म पर लाता है। तो अच्छी बात है, देसी आत्मनिर्भर हो रहे हैं। नोएडा में वेस्टलैंड टू वेटलैंड परियोजना, नोएडा प्राधिकरण द्वारा सेक्टर चौवन के डंपिंग ग्राउंड को best wasteland to wet wetland परियोजना की तर्ज पर समुद्री समुद्री बीच के रूप में विकसित किया जा रहा है। और 25 एकड़ क्षेत्र में बनने वाले इस वेटलैंड में घूमने के लिए पार्क पार्क के साथ कई अन्य मनोरंजन के साधन उपलब्ध हैं होंगे। फिर आप देखेंगे न्यूयॉर्क में make made in India perfume launch हुआ है। कहाँ? न्यूयॉर्क में। उत्तर प्रदेश के कन्नौज में निर्मित मेड इन इंडिया परफ्यूम को आज़ादी का अमृत महोत्सव कार्यक्रम के तहत न्यूयॉर्क में लॉन्च किया गया है। याद रहे कन्नौज अपने इत्र के लिए विश्व भर में जाना जाता है। भारत की इत्र राजधानी का दर्जा भी है। किसे? कन्नौज को आप सभी जानते होंगे। Documentary writing with father fire, Bharat की documentary feature writing with fire Oscar दो हज़ार दो हज़ार बाईस हेतु नामित की गई। हालांकि यह पुरस्कार जीतने में असफल रही है। Writing with fire Uttar Pradesh के चित्रकूट से प्रकाशित खबर लहरिया पर आधारित है। इस डॉक्यूमेंट्री का निर्देशन रेंटू थॉमस और सुस्मित घोष द्वारा किया जाता गया है। खबर लहरिया अखबार को सिर्फ दलित महिलाओं द्वारा संचालित संचालित किया जाता है। राइटिंग विथ फायर से सनडांस फिल्म फेस्टिवल 2021 में वर्ल्ड सिनेमा डॉक्यूमेंट्री श्रेणी में ऑडियंस अवार्ड एवं स्पेशल जूरी अवार्ड जीता है। तो इसके बारे में आप लोग कुछ पॉइंट याद रखिएगा। क्या रखिएगा? याद रखिएगा। उत्तर प्रदेश की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार मिला है। रक्षा मंत्रालय द्वारा गणतंत्र दिवस गणतंत्र दिवस 2022 की सर्वश्रेष्ठ झांकी और सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग टुकड़ियों के परिणाम घोषित किए गए और इस परिणाम में उत्तर प्रदेश की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी का के रूप में चुना गया है। गणतंत्र दिवस परेड में उत्तर प्रदेश एक जिला एक उत्पाद और काशी विश्वनाथ धाम विषय पर आधारित झांकी आधारित झांकी आप देखेंगे झांकी को प्रथम स्थान मिला है। फिर आप देखेंगे श्री श्री लाल शुक्ल स्मृति इफ्को साहित्य सम्मान 31 जनवरी 2022 में वर्ष 2021 हेतु ये सम्मान आपका एक तरह से क्या है, ये सम्मान रांची के कथाकार शिवमूर्ति को प्रदत्त किया गया है। ब्रज की चौरासी कोसी परिक्रमा मार्ग, केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने मथुरा उत्तर प्रदेश में ब्रज के चौरासी कोसी परिक्रमा मार्ग के विकास की घोषणा की है। यह मार्ग अयोध्या के चौरासी कोसी परिक्रमा मार्ग की तरह निर्मित किया जाएगा। और आप देखेंगे मथुरा के अलावा यह मार्ग राजस्थान हरियाणा के सीमावर्ती क्षेत्रों से होकर गुजरेगा। इस मार्ग को नए राष्ट्रीय राजमार्ग के रूप में घोषित किया जाएगा और भारतमाला परियोजना चरण दो में शामिल किया जाएगा इसे। मैनपुरी स्थित सैनिक स्कूल का नाम परिवर्तित किया गया है। उत्तर प्रदेश सरकार ने आप देखेंगे मैनपुरी जिले में स्थित सैनिक स्कूल का नाम परिवर्तित कर जनरल विपिन राव विपिन रावत के नाम पर रखने का फैसला किया है। और पहले सीडीएस थे हमारे जनरल बिपिन रावत साहब, भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस थे, ठीक है। एक हवाई दुर्घटना में इनकी डेथ हो गई थी। आगरा मास्टर प्लान दो हज़ार इकतीस, आगरा विकास प्राधिकरण द्वारा आगरा मास्टर प्लान 2031 को सार्वजनिक किया गया है। इस मास्टर प्लान में पहली बार ताज धरोहर क्षेत्र का गठन किया गया है। फिर आप देखेंगे मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय, भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मेरठ के जिले के सरदना सर सरधना में मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय का शिलान्यास किया है। इस विश्वविद्यालय में खेल, खेल विज्ञान, खेल प्रौद्योगिकी संबंधी पाठ्यक्रम का प्रशिक्षण और शोध कार्य संचालित किया जाएगा एक तरह से। और याद रहे, और भारत का पहला खेल विश्वविद्यालय 2018 में मणिपुर में स्थापित हुआ था। चौवनवा दीक्षांत समारोह ये 28 दिसंबर 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी कानपुर के चौवनवें दीक्षांत समारोह दीक्षांत समारोह को संबोधित किया है। और राष्ट्रीय राष्ट्रीय ब्लॉकचेन परियोजना के तहत प्रधानमंत्री ने ब्लॉकचेन आधारित डिजिटल डिग्री का शुभारंभ किया है। इन डिग्रियों को पूरे विश्व में कहीं भी सत्यापित किया जा सकता है। क्या किया जा सकता है? सत्यापित किया जा सकता है। ये लखनऊ में ब्रह्मोस मिसाइल निर्माण इकाई, ये आप देखें केंद्रीय रक्षा मंत्री हमारे राजनाथ सिंह ने लखनऊ में ब्रह्मोस एयरोस्पेस क्रूज मिसाइल निर्माण इकाई और डीआरडीओ की रक्षा प्रौद्योगिकी परीक्षण केंद्र की आधारशिला रखी है। क्या रखी है? आधारशिला रखी है। और बनारस में विभिन्न परियोजना का शिलान्यास का उद्घाटन किया गया है। हमारे प्रधानमंत्री साहब ने नरेंद्र मोदी द्वारा बनारस में अमूल की बनारस काशी संकुल परियोजना का शिलान्यास किया है। और आप देखेंगे कि ये तेईस दिसंबर 2000 कब की बात है? 2021 की बात है। डेयरी उत्पादों की गुणवत्ता और सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए प्रधानमंत्री ने प्रमाणन चिन्ह डेयरी मार्ग भी लॉन्च किया है। और रामनगर बनारस में प्रदेश के सबसे बड़े गोबर बायोगैस संयंत्र का भी शुभारंभ किया गया है। उत्तर प्रदेश भारत में सर्वाधिक दुग्ध उत्पादन करने वाला राज्य है, इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि सबसे ज्यादा पशु यहाँ देखने को मिल जाएंगे आपको।
फिर आप देखेंगे निपुण भारत निगरानी केंद्र, ये क्या कह रहा है? ये मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने गोरखपुर में निपुण भारत निगरानी केंद्र का उद्घाटन किया है। प्रदेश में शिक्षा की आधारभूत इकाई बेसिक शिक्षा परिषद द्वारा तकनीक को बेह-, का बेहतर उपयोग करते हुए जीआईएस आधारित विद्यालय performance kit map learning cum out map based Nipun Bharat योजना का शुभारंभ किया गया है। तो इसके बारे में भी एक ओवरव्यू रखिएगा। पीलीभीत, ये क्यों चर्चा में? उत्तर प्रदेश में स्थित इस जिले में तीन दिवसीय बांसुरी महोत्सव आयोजित हुआ है। इस महोत्सव में पीलीभीत के कारीगरों ने सोलह दशमलव जीरो चार जीरो छह फीट लंबी बांसुरी बनाकर जिले का नाम इंडियन बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में और वर्ल्ड रिकॉर्ड्स इंडिया में शामिल किया है। तो ये छोटे छोटे फोटो पॉइंट हैं, इन्हें भी याद रखिएगा। लखनऊ में मेड टेक, केंद्रीय मंत्री राजीव चंद्रशेखर द्वारा यहाँ स्थित S G P G I P G I में उत्तर भारत के पहले उद्यमिता केंद्र उत्तरा उद्यमिता केंद्र मैड मेड टेक का उद्घाटन किया गया है। और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह द्वारा इस शहर में आप देखेंगे इस शहर में इस शहर में Uttar Pradesh state institute of forensic sciences का शिलान्यास किया गया है। और राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा उत्तर प्रदेश के राजधानी शहर में भारत भारत रत्न डॉक्टर भीमराव अंबेडकर स्मारक एवं सांस्कृतिक केंद्र का शिलान्यास किया गया है। क्या किया गया है? शिलान्यास किया गया है। अखिल भारतीय महापौर सम्मेलन, उत्तर प्रदेश के वाराणसी जिले में अखिल भारतीय महापौर सम्मेलन का वर्चुअल माध्यम में से आयोजन किया गया है। इसका शुभारंभ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है। इसका सम्मेलन का विषय रहा है नया शहरी भारत। फिर आप देखें काशी विश्व विश्वनाथ धाम कॉरिडोर, और इसमें आप देखेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के जनपद बनारसी में श्री काशी विश्वनाथ धाम कॉरिडोर का लोकार्पण किया है। और आप सभी जानते हैं बनारस से ही संसदीय क्षेत्र है इनका, मोदी साहब का, यहीं से चुनकर आते हैं, लोकसभा सदस्य बन के आते हैं। और यह कॉरिडोर बनारस के प्राचीन काशी विश्वनाथ मंदिर को सीधा गंगा घाट से जोड़ेगा। यह मंदिर कॉरिडोर के पहले केवल तीन हजार वर्ग फीट में था, जिसे अब लगभग पाँच लाख वर्ग फीट क्षेत्र में विस्तृत कर दिया गया है। गोरखपुर विशेष शिक्षा क्षेत्र, केंद्रीय शिक्षा कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने गोरखपुर को विशेष शिक्षा क्षेत्र बनाने की घोषणा की है। और विशेष शिक्षा क्षेत्र का उद्देश्य छात्रों को वैश्विक नागरिक के रूप में तैयार करना और अकादमिक गतिविधियों के माध्यम से विश्व की समस्याओं का समाधान करना है। नोएडा में आप देखेंगे देश का बनेगा देश का सबसे बड़ा हेलीपैड हेलीपोर्ट। उत्तर प्रदेश सरकार ने नोएडा में देश के सबसे बड़े हेलीपोर्ट को बनाने के प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान की है। क्या है? मंजूरी प्रदान की है। और आप देखेंगे इस हेलीपोर्ट को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल पर नोएडा की सेक्टर एक सौ एक सौ इक्यावन ए में बनाया, क्या एक सौ एक में, एक सौ इक्यावन ए में बनाया जाएगा। और याद रहे बीपी वीवीआईपी मूवमेंट के लिए इस्तेमाल होने वाला विश्व का सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर एम आई एक सौ बहत्तर भी यहाँ से टेक ऑफ लैंड कर सकेगा। गोरखपुर में विभिन्न परियोजनाओं का लोकार्पण हुआ है। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गोरखपुर जिले में लगभग दस हजार करोड़ रुपए की लागत से स्थापित विभिन्न परियोजनाओं का लोकार्पण किया। और आप देखेंगे कि इन परियोजनाओं में गोरखपुर उर्वरक संयंत्र, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान आई सी एम आर क्षेत्रीय चिकित्सा अनुसंधान केंद्र आपका शामिल है। मंत्र ट्रैकिंग ऐप, ये क्या है? ये आप देखेंगे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 5000 नवीन स्वास्थ्य उपकेंद्रों, पाँच B S L two, पंद्रह बी एस एल टू प्रयोगशाला तथा मां नवजात ट्रैकिंग ऐप मंत्र का लोकार्पण किया है। दिसंबर 2021 की बात है ये, ठीक है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के नाम पर राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय, प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की एक सौ सैंतीसवीं जयंती पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा प्रयागराज में स्थापित किए जा रहे राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय का नामकरण डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के नाम पर करने की घोषणा की गई है। इस विश्वविद्यालय की स्थापना वर्ष 2020 के में उत्तर प्रदेश विधानमंडल द्वारा उत्तर प्रदेश राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय प्रयागराज अधिनियम 2022 पारित किया गया था, ठीक है। गोरखपुर में दूरदर्शन उप, भू उपग्रह केंद्र का लोकार्पण किया गया। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने गोरखपुर जिले में दूरदर्शन भू उपग्रह केंद्र का लोकार्पण किया है। मां शाकुंभरी विश्वविद्यालय, ये आप देखेंगे केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने सहारनपुर जिले के पुनवारका ग्राम में मां शाकुंभरी विश्वविद्यालय का शिलान्यास किया है। और यह एक राज्य विश्वविद्यालय है। क्या है? राज्य विश्वविद्यालय है, ये भी याद रखिएगा। गोरखपुर मेट्रो प्रोजेक्ट, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आदित्यनाथ ने पब्लिक इन्वेस्टमेंट बोर्ड की बैठक में Gorakhpur metro light rail project के फेज फर्स्ट का अनुमोदन किया है। क्या किया है? अनुमोदन किया है। और गोरखपुर में मेट्रो ट्रेन का दो रूटों पर संचालन प्रस्तावित है। फिर आप देखेंगे नवाब वाजिद अली साहब प्राणी उद्यान, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने नवाब वाजिद अली साहब प्राणी उद्यान के शताब्दी समारोह में शताब्दी स्तंभ का अनावरण किया है। यह प्राणी उद्यान लखनऊ शहर में अब आपको देखने को मिलेगा। फिर आप देखेंगे निर्यात नीति उत्तर प्रदेश 2020 से 25, उत्तर प्रदेश सरकार ने निर्यात नीति उत्तर प्रदेश 2020 से 25 के प्रख्यापन का निर्णय लिया है। और आप देखेंगे कि पहली बार इतनी विस्तृत निर्यात नीति का प्रख्यापन किया जा रहा है। निर्यात नीति उत्तर प्रदेश 2020 से 25 के फोकस क्षेत्र हस्तशिल्प, कृषि एवं प्रसंस्कृत और खाद्य उत्पाद, आप देखेंगे इंजीनियरिंग गुड्स एंड टेक्सटाइल, चरम उत्पाद, कालीन एवं दरिया, गिलास एवं सेरेमिक उत्पाद, काष्ठ उत्पाद, स्पोर्ट्स गुड्स, रक्षा रक्षा उत्पाद, सेवा क्षेत्र, शिक्षा, पर्यटन, I T I T I T E S, medical value tables और लॉजिस्टिक्स इसमें शामिल हैं इसके, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा आप लोग। झांसी में रक्षा उपकरण इकाई तथा 600 megawatt ultra mega mega solar park solar park की बात हो रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आजादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत झांसी की रानी वीरांगना लक्ष्मीबाई के जन्मोत्सव पर झांसी किला परिसर में आयोजित तीन दिवसीय राष्ट्र रक्षा समर्पण पर्व झांसी जलसा कार्यक्रम समापन समारोह में परियोजना का लोकार्पण और शिलान्यास किया है। ये 19 नवंबर 2021 की बात है। उत्तर प्रदेश में डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर के झांसी नोड में भारत डायनोमिक्स लिमिटेड द्वारा स्थापित की जा रही रक्षा उपकरण इकाई तथा जिले के गरौठा में 600 megawatt ultra mega solar power power park का शिलान्यास किया गया है, ठीक है। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने अटल एकता पार्क झांसी का भी लोकार्पण किया है। फिर आप देखेंगे नोएडा में पहला वायु प्रदूषण नियंत्रण टावर, ये आपको देखने को मिलेगा कि भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड द्वारा हरिद्वार के में विकसित वायु प्रदूषण नियंत्रण टावर का नोएडा में उद्घाटन किया गया है। यह टावर अपने धरातलीय स्तर के माध्यम से प्रदूषित हवा को खींचता है और आप देखेंगे कि और टावर में स्थापित फिल्टर वायु के प्रदूषक तत्वों को सोख लेता है और इसके बाद टावर टावर के ऊपरी हिस्से से स्वच्छ वायु वायु निकल जाती है, शुद्ध वायु। अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन उत्तर प्रदेश के वाराणसी जिले में स्थित पंडित दीनदयाल उपाध्याय हस्तकला संकुल में इस सम्मेलन का आयोजन किया गया है। क्या किया गया है? आयोजन किया गया है। तो इसके बारे में थोड़ी बहुत जानकारी इकट्ठी अपने पास रखा करिएगा। और इस दो दिवसीय राजभाषा सम्मेलन का आयोजन राजभाषा विभाग गृह मंत्रालय द्वारा किया गया है। आजादी आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत पहली बार अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन का आयोजन देश की राजधानी नई दिल्ली से बाहर हुआ है। आजमगढ़ राज्य विश्वविद्यालय का शिलान्यास केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ जिले में आजमगढ़ राज्य विश्वविद्यालय का भूमि पूजन और शिलान्यास किया है। और विश्वविद्यालय का निर्माण करने कराने वाली कार्यदायी संस्था उत्तर प्रदेश लोक निर्माण विभाग है। फिर आप देखेंगे अयोध्या में पंचम दीप दीपोत्सव का आयोजन, ये आपको देखने को मिलेगा कि अयोध्या में सरयू नदी के तट पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की उपस्थिति में पांचवीं दीपोत्सव का आयोजन किया गया है। और 2017 से प्रतिवर्ष छोटी दीपावली के अवसर पर दीपोत्सव का आयोजन किया जा रहा है। इस बार आयोजित पांचवें दीपोत्सव में लगभग ग्यारह लाख नब्बे हजार दीप जलाए गए। आप समझ रहे हैं, एक बड़ी संख्या होती है। और जिसमें से लगभग नौ लाख चौवन हजार जलते दीपों का विश्व record Guinness book of world record में दर्ज किया गया है। वटे वटेश्वर पशु मेला आगरा जिले में यमुना नदी के तट पर स्थित भारत के धार्मिक ऐतिहासिक स्थल वटेश्वर में पशु मेले का शुभारंभ हुआ है। यह भारत का एक महत्वपूर्ण आध्यात्मिक और सांस्कृतिक केंद्र है जो यमुना सैरीपुर के तट पर स्थित 101 से मंदिरों के लिए जाना जाता है।
फिर आप देखेंगे फैजाबाद जंक्शन का नाम परिवर्तन, ये नाम पर परिवर्तित करने की परंपरा भी हमारे देश में बहुत चलती है। ये सरकार आएगी तो वो नाम बदलेगी, वो आएगी वो बदलेगी, इस तरह का चलता रहता है। उत्तर प्रदेश सरकार ने फैजाबाद जंक्शन रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर अयोध्या कैंट रेलवे स्टेशन कर दिया है इसका नाम। और याद रहे छः नवंबर छः नवंबर 2018 को उत्तर प्रदेश सरकार ने फैजाबाद जिले का नाम बदलकर अयोध्या करने के करने और जिले के प्रशासनिक मुख्यालय मुख्यालय को अयोध्या शहर में स्थानांतरित करने को मंजूरी प्रदान दी है। उत्तर प्रदेश में पारदर्शी कंपोस्ट सिलेंडर, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पारदर्शी कंपो कंपोजिट सिलेंडर लॉन्च किया है। इसका निर्माण आईओसीएल द्वारा किया गया है। और आप देखेंगे कि इसे इंडियन द्वारा लखनऊ, गोरखपुर, प्रयागराज, वाराणसी व कानपुर में घर घर पहुंचाने की परियोजना है। जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2021, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इंदिरा इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान लखनऊ में उत्तर प्रदेश जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2021 का शुभारंभ किया है। ये 28 से 29 अक्टूबर 2021 के मध्य हुआ है। क्या है 2021। इस दो दिवसीय सम्मेलन का आयोजन पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग उत्तर प्रदेश और जर्मन डेवलपमेंट एजेंसी के सहयोग से किया गया है। और मुख्यमंत्री द्वारा पाँच वर्ष पाँच वर्ष में 100 करोड़ पेड़ लगाने के संबंधित एक पुस्तक वृक्षारोपण जन आंदोलन 2021 का विमोचन किया गया है। मुख्यमंत्री ने इस अवसर पर कार्बन न्यूट्रल ऐप लॉन्च किया है। प्रदेश में तीन इको पर्यटन सर्किट का भी शुभारंभ किया है। फिर आप देखेंगे उत्तर प्रदेश में नौ मेडिकल कॉलेजों का लोकार्पण हुआ है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जनपद सिद्धार्थनगर से प्रदेश के नौ मेडिकल कॉलेजों का लोकार्पण किया है। ये मेडिकल कॉलेज सिद्धार्थनगर, एटा, हरदोई, प्रतापगढ़, देवरिया, गाजीपुर, मिर्जापुर, फतेहपुर, जौनपुर में है। फिर आप देखेंगे कुशीनगर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का उद्घाटन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जनपद कुशीनगर में कुशीनगर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने राजकीय मेडिकल कॉलेज कुशीनगर का शिलान्यास भी किया है। और कुशीनगर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे अड्डा प्रदेश का नौवां कारगर आप देखेंगे हवाई अड्डा बन गया है। ठीक है, छठी बटालियन ये क्या है आप देखेंगे हाल ही में उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा अयोध्या में उत्तर प्रदेश विशेष सुरक्षा बल की छठी बटालियन स्थापित किए जाने का निर्णय लिया गया है। यू यूपीएसएसएफ का गठन सितंबर 2020 में प्रदेश के कोर्ट, प्रमुख धार्मिक स्थलों, प्रतिष्ठानों की सुरक्षा के लिए किया गया। और आप देखें परिणाम स्वरूप जून 2021 में यूपीएसएसएफ की पांच बटालियन गठित की गई, जिनमें लखनऊ, गोरखपुर, प्रयागराज, मथुरा, सहारनपुर की बटालियन आपकी शामिल है एक तरह से। फिर आप देखें कि उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान पुरस्कार दो हज़ार दो हज़ार बीस, एक अक्टूबर 2021 को उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान ने वर्ष 2020 के सम्मानों और पुरस्कारों की घोषणा की है और वर्ष 2020 के लिए प्रदत्त प्रमुख पुरस्कार भारत भारती सम्मान 8 लाख रुपए दिया जाता है। पांडे शशि भूषण से तांसु को अमृतसर के इन्हें दिया गया है। और 2019 हेतु यह पुरस्कार डॉक्टर सूर्यबाला मुंबई को दिया गया था। लोहिया साहित्य सम्मान 5 लाख रुपए दिया जाता है डॉक्टर राम कठिन सिंह को लखनऊ के हैं। और हिंदी गौरव सम्मान 5 लाख रुपए भगवान सिंह गाजियाबाद को दिया गया। महात्मा गांधी साहित्य सम्मान 5 लाख रुपए दिए जाते हैं। और आप देखेंगे कि डॉक्टर महेंद्र मधुकर मुजफ्फरपुर के बिहार के इन्हें मिला है। पंडित दीना दीनदयाल उपाध्याय साहित्य सम्मान 5 लाख रुपए दिए जाते हैं डॉक्टर देवेंद्र दीपक भोपाल को दिया गया है। तो भोपाल वाले भी, मध्य प्रदेश वाले भी इसे याद रखिएगा, हो सकता है कि आपसे भी पूछ ले, क्या कर ले, पूछ ले। अवंती बाई साहित्य सम्मान 5 लाख रुपए और इसमें आप देखें डॉक्टर सतीश आलोक नोएडा को दिया गया। राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन सम्मान 5 लाख रुपए गुजरात प्रांतीय राष्ट्रभाषा प्रचार समिति को दिया गया है अहमदाबाद। राजा महेंद्र प्रताप सिंह राज्य विश्वविद्यालय 14 सितंबर 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा अलीगढ़ में राजा महेंद्र प्रताप सिंह राज्य विश्वविद्यालय का शिलान्यास किया गया है। और राजा महेंद्र प्रताप सिंह पश्चिम उत्तर प्रदेश के हाथरस जिले के मुरसा मुरसान रियासत के राजा थे। फिर आप देखें पोषण संवर्धन की ओर एक कदम अभियान उत्तर प्रदेश में 1 जुलाई से 30 सितंबर 2021 के मध्य 1 से 5 वर्ष तक के ते गहन अति कुपोषित व मध्यम अति कुपोषित बच्चों के स्वास्थ्य में सुधार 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 हेतु पोषण संवर्धन की ओर एक कदम नामक अभियान चलाया गया। फिर आप देखेंगे सोलहवां वार्षिक वहलर कछुआ संरक्षण पुरस्कार भारतीय जीव विज्ञानी शैलेंद्र सिंह को सोलहवें वहलर वहलर कछुआ संरक्षण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। यह पुरस्कार कछुआ संरक्षण और जीव विज्ञान का नोबेल पुरस्कार माना जाता है। यह पुरस्कार गंभीर रूप से लुप्तप्राय कछुआ प्रजातियों को विलुप्त होने से बचाने के लिए दिया जाता है। और शैलेंद्र सिंह उत्तर प्रदेश में भारत नेपाल सीमा पर स्थित कार्तिनीय घाट कार, कातरणीय निया घाट वन्यजीव अभ्यारण्य के पास छोटे से गांव में रहने क्या है रहने वाले हैं। उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्था संस्थान पुरस्कार ए बीस अगस्त 2021 को उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान लखनऊ द्वारा वर्ष 2020 के पुरस्कारों की घोषणा की गई है। और इन इस वर्ष संस्थान का सर्वोच्च विश्व भारती पुरस्कार इसमें पाँच लाख कितना पाँच लाख एक हजार रुपये लखनऊ के प्रोफेसर ओम प्रकाश पांडे को प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है। 2020 हेतु संस्थान के अन्य प्रमुख पुरस्कार महर्षि वाल्मीकि पुरस्कार डॉक्टर बिशनलाल गौड़ को गाजियाबाद के हैं। और आप देखेंगे महर्षि व्यास पुरस्कार डॉक्टर कमला पांडे वाराणसी की, महेंद्र महर्षि नारद पुरस्कार चंद्रगुप्त श्रीधर वर्णेकर नागपुर महाराष्ट्र के हैं। तो इन पुरस्कारों को भी याद रखिएगा। आगरा प्रयागराज में औद्योगिक क्लस्टर 1 अगस्त 2021 को केंद्र सरकार ने उत्तर प्रदेश को आगरा एवं प्रयागराज में दो औद्योगिक औद्योगिक विनिर्माण क्लस्टर विकसित करने की अनुमति प्रदान की है। और इस तरह से आप देखिए आपका उत्तर प्रदेश का करंट अफेयर्स कवर हो जाता है, कुछ महत्वपूर्ण जो घटनाएं थी इसमें। और इस तरह से आपकी sam Samayik घटना चक्र पूरी तरह से कवर हो जाती है। और 1 जून 2021 से 10 मई 2022 तक इसमें की करंट की घटनाएं इसमें शामिल की गई हैं। और sam Samayik घटना चक्र 2022 के नाम से आपकी प्लेलिस्ट सूची है, वहां जाकर आप लोग पूरी सभी क्लासें आप लोग देख सकते हैं क्रम से, ठीक है। और बताइए, और कहीं कुछ ज़रूरत हो तो उसे भी हम लोग कोशिश करेंगे कि वो भी आपको उपलब्ध कराई जाए। Study Study Material में मुझे नहीं लगता है कि कमी है आपके पास। एक बार आप लोग प्लेलिस्ट सूची देखिए, वहाँ जाकर आप लोग सब कुछ मिल जाएगा आपको, ठीक है। मेहनत करना है अब आपको।